Welcome friends, welcome in our YouTube channel. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि AGM को कंडक्ट कैसे करना है, उसमें क्या प्रिपरेशन करने होते हैं, कौन उसको अटेंड कर सकता है, कैसे उसमें एजेंडा सर्कुलेट होता है, कितने दिन बिफोर करना चाहिए, इस साल के लिए क्या गाइडलाइंस है, ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, बिकॉज उसी के बाद ही आपको ये वीडियो पता चलेगा कि ये सेकेंड वीडियो क्या बताता है। तो ये आज का वीडियो है part of the post AGM in the housing society. It means AGM conduct करने के बाद सेकेंड पार्ट क्या रहता है, कंप्लायंस कैसे किया जाता है, मिनट्स कैसे बनाए जाएंगे, उसके बाद क्या करना रहता है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो AGM एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे मेंबर्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करता है, मैनेजिंग कमेटी के साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट करता है, based on the agenda discussions होते हैं, उसमें कुछ रिजोल्यूशंस पास होते हैं। हो नहीं सकता कि उसमें हंड्रेड परसेंट लोग एग्री भी हो, लेकिन मेजॉरिटी जो पीपल्स है सेवेंटी एटी परसेंट उसके बेसिस पे कुछ डिसीजन लिए जाते हैं और ट्वेंटी परसेंट अगर अपोज भी हो तो भी उनका व्यू कहीं ना कहीं नोट डाउन किया जाता है। तो ये सारे जो डिस्कशन होते हैं उनके बेसिस पे मिनट्स का प्रिपरेशन होना ज़रूरी है और अगर कोई अपोज है या मेजॉरिटी डिसीजंस भी है वो सारे उसमें आने चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जितना पॉजिटिव है आप उसी को मेंशन करें, बट अगर किसी कोई मेंबर उसका व्यू अगर वहाँ पे मेंशन कर रहा है या अगर वो अलग है आपसे, लेकिन तो भी आपको उसको मिनट्स में डालना ज़रूरी है और उसके बेसिस पे कुछ रिजोल्यूशन पास होते हैं तो वो भी आपको स्पेसिफिकली हाईलाइट करने पड़ेंगे। उसका सेकेंड पार्ट आता है कि circulation of the minutes. It means आपका मिनट्स एक बार फाइनल होने के बाद, मैनेजिंग कमेटी में अप्रूव होने के बाद उसको आपको मेंबर्स के साथ सर्कुलेट करना है। इसका फ़ायदा यह होता है कि जो भी डिस्कशन हुए हैं उसके वजह से मेंबर अवेयर रहते हैं, स्पेशली जो मेंबर आपकी सोसाइटी में रहते नहीं है या एनआरआई है, या कई लोग ऐसे होते हैं कि उनके तीन चार फ्लैट रहते हैं तो वो एक जगह पे रहते हैं, बाकी सारे रेंट पे दिए हुए रहते हैं और उनको सारी जगह पे AGM अटेंड करना पॉसिबल नहीं होता है। तो ये मिनट्स के थ्रू उनको जानकारी मिल जाती है। अगर आप कुछ मेंटेनेंस में इंक्रीजमेंट करने वाले हैं या कुछ फैसिलिटीज़ ऐड करने वाले हैं या आपको किसी चीज़ में मेंबर्स का ओपिनियन पोल चाहिए, तो इस सारे के लिए आपको उसमें हेल्प मिलता है। इसके लिए circulation of the minutes members के साथ होना ज़रूरी है। अभी कुछ सोसाइटीज़ इसमें मिनट्स सोसाइटीज़ के मेंबर्स के साथ शेयर करती है, बट कुछ सोसाइटीज़ है जो टोटल मिनट्स शेयर नहीं करती, लेकिन जो मेजर डिसीजंस लिए गए हैं, जो मेंबर्स के ओपिनियन पोल के लिए चाहिए या फिर और कुछ मेजर डिसीजंस है बेस्ड ऑन द दैट के कुछ चेंजेस होने वाले हैं सोसाइटी में, रूल्स में चेंजेस होने वाले हैं, तो सिर्फ ऐसे डिसीजंस भी सर्कुलेट करती है, बट वो दोनों ही चीज़ में होना ही चाहिए।
थर्ड पार्ट आता है इसमें कि submission of the audit report and minutes to the registrar. Registrar एक ऐसा रोल प्ले करता है कि वो आपका फ्रेंड भी होता है सोसाइटीज़ का, फिलोसॉफर भी होता है, जो सोसाइटीज़ के जो डे टू डे ट्रांजैक्शन है उसको गाइड करता है। वो उससे ये हेल्प होता है कि मॉडल ऑफ द बॉयलर्स के प्रमाणे अगर आपका फंक्शन नहीं हो रहा है तो उसमें कोई भी मेंबर जाके कंप्लेन भी कर सकता है, और अगर आप फंक्शन प्रॉपर नहीं कर रहे तो वो आपको गाइड भी करता है। तो इसके लिए आपकी society का प्रॉपर ट्रैक रखने के लिए आपको society का ऑडिट रिपोर्ट और मिनट्स उनको सर्कुलेट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये मैंडेटरी भी है एज पर बायलॉज। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और अगर उनको ऐसा ऑब्जर्वेशन मिलता है कि आप लोग उनको सोसाइटीज़ के रिपोर्ट सबमिट नहीं कर रहे हैं तो वो आपके ऊपर लीगल एक्शन भी ले सकते हैं। इसके लिए बेस्ट है कि आप आपका AGM होने के बाद, मिनट्स प्रिपरेशन होने के बाद ऑडिट रिपोर्ट और मिनट्स आप रजिस्ट्रार को सबमिट कर दें। नेक्स्ट पार्ट आता है कि जो भी रिजोल्यूशंस वहाँ पे पास किए गए हैं या अप्रूव किए गए हैं उसको आपको क्विक इम्प्लीमेंट करना है। इट मीन्स ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने कुछ डिसीजन लिए लेकिन उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए आप टाइम निकाल रहे हैं, या फिर जो भी डिसीजन लिए गए हैं उस पर कुछ क्विक एक्शन नहीं होगा तो लोग उसको भूल भी जाएंगे कि ऐसा कुछ डिस्कस हुआ था। सो, इसके लिए यही सही है कि जब भी आपके कुछ डिसीजन लिए जाए, फॉर एग्जांपल अगर कुछ आप मेजर रिपेयर करने जा रहे हैं या कुछ फैसिलिटीज़ को वहाँ पे इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, अगर आप मेंटेनेंस को बढ़ाने जा रहे हैं या और कुछ चेंजेस करने जा रहे हैं या किसी को ऐड करने जा रहे हैं, किसी को अपॉइंट करने जा रहे हैं, तो उसमें क्विक इम्प्लीमेंटेशन होना ज़रूरी है ताकि उसमें आपको टाइम स्पेस मिल जाता है। अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो आप मेंबर्स के साथ डिस्कस करके, कमेटी मेंबर्स के साथ डिस्कस करके उसको इमीडिएटली रिजॉल्व कर सकते हैं। आप उसको अगर क्विक इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो फिर उसका इफेक्टिवनेस भी आपको नहीं मिलेगा। नेक्स्ट आता है कि appointment letter to the auditor. Managing committee में आपने डिस्कशन होने के बाद AGM में आप जो आपका नेक्स्ट ईयर के लिए ऑडिटर रहेगा आप उसको अप्रूव करवा लेते हैं, क्योंकि AGM का एक एजेंडा भी है। उसमें आपको अप्रूव करने के बाद उसको अपॉइंटमेंट लेटर देना ज़रूरी है। एज पर बायलॉज आप दो साल ही उसको अपॉइंट कर सकते हैं, बट उनको अपॉइंटमेंट लेटर अगर नहीं देंगे तो फिर उसमें कन्फ्यूजन क्रिएट होने के चांसेस होते हैं कि एग्जैक्टली ऑडिट कौन करने वाला है। तो इंटरनल और स्टैट्यूटरी दोनों ऑडिटर का वहाँ पे अपॉइंटमेंट होना ज़रूरी है। उसमें उनका नेम, उनका पैनल नंबर और कौन से पीरियड के लिए वो ऑडिट करने वाले हैं, उनके कॉन्टैक्ट डिटेल, ये सारी इन्फॉर्मेशन डालना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट पार्ट आता है commitment from the managing committee.
अभी AGM में बहुत सारे डिस्कशन हो गए, बहुत सारे पॉइंट लोगों ने बताए, अदर मैटर में बहुत सारे डिस्कशन हुए, बट अगर मैनेजिंग कमेटी का कमिटमेंट नहीं रहेगा तो फिर इसमें कुछ फ़ायदा नहीं है और ये सारा वेस्ट ऑफ टाइम है। बिकॉज अगर जो भी पॉइंट डिस्कस हुए हैं तो उस पर क्विक एक्शन और commitment from the committee members means ऐसा नहीं हो सकता कि आपने आज कुछ रिजोल्यूशन लिया और वो कॉल कंप्लीट हो गया। कुछ कुछ एक्शंस के लिए थोड़ा सा टाइम स्पेन भी जा सकता है, थोड़ा पेशेंस भी रखना पड़ता है अगर वो मेजर डिसीजन है। फॉर एग्जांपल अगर लीकेजेस के प्रॉब्लम आपने कुछ डिस्कस किए हैं या कुछ मेजर रिपेयर करने जा रहे हैं या अगर आप कोई डिफ़ॉल्ट मेंबर पे एक्शन लेने जा रहे हैं तो उसमें टाइम लगने वाला है, वो सारा एक महीने में कंप्लीट नहीं होगा। तो मैनेजिंग कमेटी को उनकी मीटिंग में ये पॉइंट डिस्कस करते रहने पड़ेंगे और उसका स्टेटस भी शेयर करते रहना पड़ेगा अदर मेंबर्स के साथ, ताकि आप उसका फॉलोअप रख सके और आपको उसमें इफेक्टिवनेस मिल सके जब तक वो क्लोज नहीं होता। और हमेशा वो पेंडिंग पॉइंट आपके कमेटी के मीटिंग में डिस्कस होने चाहिए विद द स्टेटस. ये प्रैक्टिस आपको सेटिस्फैक्शन भी देगी और इश्यूज़ को बढ़ने भी नहीं देगी। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि सोसाइटीज़ में डे टू डे इम्प्रूवमेंट होना भी ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि 2019 में भी सेम हाल था, 2020 में भी सेम हाल है और 21 में भी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं दिख रहे, तो ऐसा ना हो। तो मैनेजिंग कमेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रहेगी कि आप ऐसे पॉइंट्स को भी डिस्कस करें कि सोसाइटीज़ में जिस वजह से कुछ इम्प्रूवमेंट आ सकती है। फॉर एग्जांपल आप डिजिटल डिवाइसेस का यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। पहले सारा मैन्युअली होता था, लेकिन अभी जो नई पीढ़ी है या न्यू जनरेशन है वो डिजिटल डिवाइसेस का यूज़ ज़्यादा करती है और जो ज़्यादातर इतनी बिजी रहती है कि वो मीटिंग्स को अटेंड नहीं कर सकती या हार्ड कॉपीज़ को ज़्यादा पढ़ नहीं सकती या भूल जाते हैं या गुम हो जाता है, ऐसी सारी चीज़ें को करने के बजाय आप अगर डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करने लगे तो वो लोग कहीं भी उसको एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेंटेनेंस बिल भी ऐप के थ्रू अगर आप उनसे शेयर करें, पीडीएफ कॉपीज़ के साथ ईमेल के थ्रू अगर शेयर करेंगे तो वो कहीं भी उसको एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा और एनवायरनमेंट को भी हानि नहीं पहुंचेगा। तो ऐसे सारे प्लेटफॉर्म का यूज़, या फिर अगर आपके यहाँ पे सीसीटीवीज़ नहीं है, इंटरकॉम नहीं है या अदर कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, प्रॉपर सिक्योरिटी नहीं है, तो आप इसके बारे में भी डिस्कस करके उसको भी एज ए इम्प्रूवमेंट पॉइंट में ले सकते हैं, ताकि एक साल का प्लान बना के उसको आपके सोसाइटी में प्रॉपरली इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अगर आप अभी तक कैश पेमेंट कर रहे हैं या चेक पेमेंट कर रहे हैं तो उसके बजाय आप एन ई एफ टी या I am P S payment का भी ऑप्शन लेके उसका अप्रूवल या फिर रिजोल्यूशन पास करवा सकते हैं। ऐसे सारे इम्प्रूवमेंट सोसाइटी में हर साल होते रहने चाहिए और उसको प्रॉपरली ऑब्जर्व करना चाहिए। अभी जब भी AGM ख़त्म हो गया, इतने सारे पॉइंट्स मिल गए, काम पता चल गया, ये सारी जो न्यू जर्नी स्टार्ट होती है, फॉर एग्जांपल 2020 से अगर हम 21 में जा रहे हैं तो उसमें कमिटमेंट तो ज़रूरी है मैनेजिंग कमेटी के थ्रू, बट अगर आप society के मेंबर हो तो आपसे भी कुछ कमिटमेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ कमेटी काम करेगी और आपने मेंटेनेंस दे दिया तो बात ख़त्म हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है। तो उसमें आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा उनके साथ। अगर कुछ डिसीजन लिए हैं इम्प्लीमेंटेशन में अगर उनको ज़रूरत पड़ेगी कि आपका सपोर्ट होना चाहिए, या हो सकता है किसी चीज़ में आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि जब रूल्स लगाने की बात आती है तो वो सबको फेस करना पड़ता है, एक दो को रूल नहीं लगाए जाएंगे। तो उस केस में आपका सपोर्ट होना चाहिए, आपको उन पर ट्रस्ट रखना चाहिए कि आपने जिनको अपॉइंट किया है या आपने जिनके हाथ में वो सब कारोबार दिया है तो वो उसको प्रॉपरली चला रहे हैं। तो थोड़ा पेशेंस रख के अगर आप काम करेंगे तो ये सब आसान हो जाएगा। और अगर कुछ सजेशन लगता है आपको कि सोसाइटीज़ में ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप आपके सजेशन आप उनको लेटर के थ्रू भी पहुंचा सकते हैं, ताकि उनकी जो कमेटी मीटिंग है या नेक्स्ट अगर AGM आने वाली है तो उसमें भी वो उसको डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन वो सजेशन बेटर रहेगा कि आप इम्प्लीमेंटेशन प्लान के साथ उनको दें। अगर आप किसी चीज़ से सहमत नहीं है, उनका जो भी डिसीजन लिया गया है, तो बेटर है कि आप न्यूसेंस क्रिएट ना करें, लेकिन अगर आपका कुछ अलग व्यू लगता है आपको तो वो भी आप लेटर के साथ कमेटी को दे सकते हैं, जिसकी वजह से वो कुछ डिस्कस करेंगे और अगर वो इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं तो उसको करने की कोशिश भी करेंगे। ये सारा होता है सोसाइटीज़ में, क्योंकि इसमें टीम वर्क ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर टीम वर्क नहीं रहेगा, एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं रहेगा, तो सोसाइटीज़ में प्रॉब्लम्स बढ़ते जाएंगे और डिस्प्यूट्स क्रिएट होते जाएंगे। तो ये मेंबर्स के साथ कमेटी, इन दोनों का टीम वर्क और कोपअप होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, और अगर आपको ये ब्लॉग फॉर्म में पढ़ना है, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, तो आप हमारे वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं, that is W W W dot Shiv consultancy dot O R G dot in. तो ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करना और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियोस आने वाले हैं या जो भी कुछ नए नोटिफिकेशंस रहेंगे वो आप तक पहुंच जाएंगे। So thank you, thank you for watching this video.